हेलो दोस्तों, आप सभी का स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पर। और दोस्तों चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर कर लें। और दोस्तों आज हम जानने वाले हैं, अगर आपको कहा जाता है कि आप सभी जनवरी पर स्पीच दें आगे आकर, तो दोस्तों किस प्रकार स्पीच देना है वो सब कुछ आज इस वीडियो में मैं बताने वाला हूँ। तो स्पीच को शुरुआती अक्षरों में किस प्रकार कहना है, हमारे जहाँ पर कितने भी मेहमान बैठे हैं, हमारे गांव के व्यक्ति बैठे हैं, हमारे विद्यार्थी बैठे हैं, हमारे फ्रेंड्स बैठे हैं, तो उन सभी को संबोधित सबसे पहले करना किस प्रकार करना देखिए। माननीय अतिथिगण, शिक्षक वर्ग, मित्रगण और मेरे भाई बहन, आप सभी को गणतंत्रता दिवस की हार्दिक शुभकामनाएं। ठीक है, इस प्रकार आपको सबसे पहले कहना है। इसके बाद में आपको कहना है मेरा नाम, कुछ भी नाम हो, मेरा नाम भास्कर राज है, मेरा नाम भास्कर राज है, मैं कक्षा भले बारहवीं में, ग्यारहवीं, दसवीं कौन सी है वो बता दीजिए, पढ़ता हूँ, लड़की हो तो पढ़ती हूँ, या मैं एक शिक्षक हूँ वो भी कह सकते हो, अगर शिक्षक है तो वो अपना शिक्षक कह सकते हो। अपने भाषण की शुरुआत उन सभी को नमन करते हुए करूँगे जिन्होंने अंग्रेजों से संघर्ष करते हुए बलिदान दे दिया। आज गणतंत्रता दिवस के उपलक्ष्य में हम सब यहाँ एकत्रित हुए हैं और मुझे गर्व है कि मैं भारत का एक नागरिक हूँ। भारत के वे सभी नायक जिन्होंने हमें आज़ादी दिलवाई या दिलाने में अपनी कुर्बानी दे दी, आज उनको याद करते हुए, उनको श्रद्धांजलि देते हुए हम आज गणतंत्र दिवस को मनाएंगे। आज के इस दिन पर मैं आपसे इस दिन के बारे में कुछ महत्वपूर्ण बातें बताना चाहता हूँ। हम रिपब्लिक रिपब्लिक डे मना रहे हैं, जो हमें आज के दिन संविधान के इतिहास के बारे में संपूर्ण जानकारी होती या होनी आवश्यक है। इस प्रकार स्पीच देना। इसके बाद हमें इसके बारे में कुछ बताना है। आज हम यहाँ पर सभी एकत्रित होकर अपना कौन सा है एक सौ सत्तरवा, इकहत्तरवा, पिचहत्तरवा, किस भी कह सकते हो, जो है वो लिख कह सकते हो, वो ही कहना, ठीक है। गणतंत्रता दिवस मना रहे हैं। आज के दिन भारत गणतंत्र रूप से घोषित किया गया था। हमारे देश को स्वतंत्र करने के लिए बहुत से महापुरुषों ने संघर्ष करते हुए अपनी कुर्बानी दे दी और यह दिन इतिहास के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण रहा है। हमारे देश में ये दिन इतिहास के लिए काफ़ी महत्वपूर्ण माना जाता है, ठीक है। इसके बाद हमारा देश 200 वर्षों के बाद अंग्रेजी हुकूमतों से आज़ाद होने के बाद 26 जनवरी 1950 को हमारा संविधान लागू किया गया, ताकि देश के सभी नागरिकों को अधिकार प्राप्त हो सके और संविधान के सभी नियम कानून बनाए गए, जिससे कि सुचारू रूप से लागू भी किए गए, जिससे आज ही के दिन हमारा संविधान डेमोक्रेटिक रिपब्लिक बना था। गणतंत्रता का अर्थ है जनता का, जनता के द्वारा शासन, यानी कि जनता खुद ही अपने नेता का चयन कर सकती है। जनता के कहने पर ही चयनित नेता कार्य करेगा। जिन सेनानियों ने हमें अपना स्वराज्य वापस दिलाया, आज वही के बदौलत से हम आज़ाद हैं। हम पर कोई भी जबरन काम कराने के लिए दबाव नहीं डाल सकता। भाषण भारत के जो महान स्वतंत्रता सेनानी नेता थे, उसके नाम कुछ इस प्रकार हैं: सरदार भगत सिंह, सरदार वल्लभ भाई पटेल, सुभाष चंद्र बोस, चंद्रशेखर आज़ाद, लाल बहादुर शास्त्री और महात्मा गांधी थे। इन महान नायकों का नाम इतिहास में लिखा था और बड़े ही सम्मान से इनका नारा भी लिया जाता है। भारत में अनेक धर्मों के लोग निवास करते हैं, जिसमें हिंदू, मुस्लिम, सिख, ईसाई आदि धर्म समुदाय अलग होने के कारण इसके त्यौहार भी अलग अलग होते हैं, लेकिन आज का दिन सबके लिए एक जैसा है। आज का दिन सभी धूमधाम से और एक साथ मिलकर मनाते हैं। आज के दिन स्वतंत्रता सेनानियों के बलिदान की याद किया जाता है। हमारे संविधान को बनने में आज़ादी के बाद दो वर्ष ग्यारह माह अठारह दिन का समय लगा था। हमारा संविधान दो भाषाओं में लिखित है, अंग्रेजी और हिंदी, जिसमें प्रेम बिहारी नारायण रायजादा के द्वारा लिखी गई थी। यह संविधान बना था या जब संविधान बना था उस समय हमारे संविधान में कुल तीन सौ चौरानवे अनुच्छेद, आठ अनुसूचियाँ, बाईस भाग थे, जिसमें सभी तक एक सौ चार संशोधन किए गए हैं और इन्हीं नियम अधिकारों को लागू करके हमें सिखाया कि हमें कैसे करना है, कैसे अपने नियम कानूनों का पालन करना है और भारत को एक विकास राष्ट्र बनाना है। संविधान को डॉक्टर भीमराव अंबेडकर के नेतृत्व में रहकर दो सौ चौरानवे सदस्यीय टीमों ने तैयार किया था, जिसमें पंद्रह सद महिला सदस्य भी थी। हमारा संविधान हस्तलिखित है, जिसमें न तो कोई टेलीप्रिंटिंग थी न ही टाइपिंग थी। हमारा संविधान विश्व का लिखित सबसे बड़ा संविधान है, जिसे बनाने में जिसको बनाने में छह माह का समय लगा। हमारे देश में संविधान ही एकमात्र ऐसा है जो सभी धर्म जाति के लोगों को जोड़ रखता है। इस दिन वीरों को राष्ट्रपति द्वारा अशोक चक्र, परमवीर चक्र से सम्मानित किया जाता है। हमारा अपना बहत्तरवां गणतंत्रता दिवस मना रहे हैं, यानी कोई भी है तिहत्तरवा चौहत्तरवा वो भी कह सकते हो। इस दिन प्रधानमंत्री जी ने के द्वारा लाल किले पर ध्वजारोहण किया गया, हर साल किया जाता है और साथ ही राष्ट्रगान गाया जाता है और जो शहीद सैनिकों को 21 तोपों की सलामी दी जाती है और हमारी तीनों सेना, जल, थल, वायु सेना अपनी कौशल दिखाती है और परेड में भाग लेती है। हर वर्ष हमारे गणतंत्रता दिवस पर विदेश से अतिथि बुलाए जाते हैं। संविधान के लागू होने के कुछ समय बाद डॉक्टर राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र सिंह प्रसाद पहली बार अपनी बग्घी से राष्ट्रपति भवन से निकले थे। राष्ट्रपति डॉक्टर राजेंद्र प्रसाद के द्वारा संविधान लागू करते समय कहा गया था कि हमने एक ही संविधान और संघ से हमारे पूर्ण महान और विशाल देश के अधिकार को पाया है। अब संविधान की रक्षा करना, उनके नियमों का पालन करना देश के नागरिकों का कर्तव्य रहता है। और अंत में जय हिंद, फिर कोई भी नारा कह सकते हो, इंकलाब जिंदाबाद, करो या मरो का नारा भी दे सकते हो। तो इस प्रकार आप 26 जनवरी पर अपना स्पीच दे सकते हो। कैसा लगा स्पीच कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताएँ। आज की वीडियो में बस इतना ही, मुझे दीजिए इजाज़त, नमस्कार।